Now will discuss about parasitism. तो पैरासाइट वर्ड से आप नोन होंगे। पैरासाइट का मतलब होता है कोई भी ऐसा इंडिविजुअल जो दूसरे इंडिविजुअल के ऊपर पूरी तरह से डिपेंड हो और life ensures free lodging and milks. तो मतलब फ्री लॉजिंग, रहना और खाना दोनों चीज़ फ्री है उसके लिए, उस पर डिपेंड है पूरी तरह से, उसी के अंदर रहेगा, उसके उसके ऊपर रहेगा और उसी से अपना न्यूट्रिशन लेगा, सब कुछ लेगा। तो इस तरह के इंडिविजुअल्स को हम लोग पैरासाइट बोलते हैं। और ये आपको मेनी टेक्सोनॉमिक ग्रुप में मिलेगा, इवन प्लांट से लेके हायर वर्टिब्रेट तक में ये चीज़ें देखने को मिलेगी। दूसरी चीज़ जो पैरासाइट होते हैं वो होस्ट स्पेसिफिक होते हैं। होस्ट स्पेसिफिक होने का मतलब किसी एक खास होस्ट के ऊपर ही एक खास पैरासाइट होता है। हर पैरासाइट हर होस्ट के ऊपर या किसी के ऊपर भी होस्ट नहीं होगा। और इस तरह से जो पैरासाइट और होस्ट होते हैं वो को इवाल्व करते हैं। को इवाल्व का मतलब दोनों साथ साथ ही रहते हैं, यानी जहाँ होस्ट वहाँ पैरासाइट और स्पेसिफिक पैरासाइट। तो इस तरह से होस्ट पैरासाइट एक रिलेशनशिप डेवलप हो जाती है कि उसमें वो को इवाल्व करते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ अब ऐसा नहीं है कि मतलब होस्ट जो होता है वो बचने की कोशिश नहीं करता पैरासाइट से, तो इसके लिए होस्ट के अंदर बहुत सारे मैकेनिज्म होती हैं जो कि rejecting and releasing the parasite, है ना। पैरासाइट को रिजेक्ट करने के लिए उसमें बहुत सारी या रजिस्ट करने के लिए बहुत सारी मैकेनिज्म होस्ट के अंदर डेवलप होती है। लेकिन होता क्या है कि जो पैरासाइट है वो भी अपने अंदर धीरे धीरे इस तरह के इसे स्पेशल एडाप्टेशन कर लेता है, उसको काउंटर एक्ट करने के लिए कुछ मैकेनिज्म को इवॉल्व कर लेता है, जनरेट कर लेता है, counter act and neutralize them. तो जो एक तरफ होस्ट अपने आप को बचने की कोशिश करने के लिए डिफरेंट टाइप के मैकेनिज्म अपनाता है, तो उसी तरह से पैरासाइट भी उन रिजेक्टिंग या रजिस्टिंग मैकेनिज्म को काउंटर एक्ट करता है और न्यूट्रलाइज कर देता है। इस तरह के मैकेनिज्म वो भी डेवलप कर लेता है। तो एक तरह से होस्ट और स्पेसिफिक होस्ट और पैरासाइट के बीच में एक कह सकते हैं कि एक दौड़ सी, एक रेस सी चलती रहती है कि कौन उसमें बेहतर होगा और उसके हिसाब से ये चीज़ें होती हैं। तो यानी पैरासाइट अपना काम, अपना टेक्निक डेवलप करता है और होस्ट अपना टेक्निक डेवलप करता है। तो इस तरह से ये चीज़ें होती हैं। दूसरी चीज़ पैरासाइट जो है एडा के अंदर स्पेशल एडाप्टेशन हो जाता है, क्योंकि चूँकि वो पैरासाइट है तो उसके अंदर उसको फिर हर चीज़ रेडीमेड मिलना है, तो उसके अंदर बहुत सारी सेंस ऑर्गन अननेसेसरी जो है जिनकी ज़रूरत उसको नहीं है प्रे करने के लिए या किसी चीज़ करने के लिए, और उसमें एडहेसिव आर्गन या सकर्स होंगे जो कि अच्छे से होस्ट को पकड़ सकें, इस तरह का चीज़ उसमें ज़्यादा डेवलप होगा और लॉस ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम होगा और हाई रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी होगी। तो उनके अंदर एक ऐसा आर्गन यानी एडहेसिव आर्गन या सकर आर्गन सबसे अच्छे होंगे, मजबूत होंगे, जो अच्छे से होस्ट को पकड़ के रख सके, और बाकी जो अननेसेसरी आर्गन जिनकी उसको बहुत ज़रूरत नहीं है, सेंस आर्गन्स वगैरह खास करके उन वो बहुत डेवलप नहीं होता। जैसे एब्डोमेन के अंदर कोई भी वर्म पड़ा है तो उसके अंदर सेंस आर्गन का बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, क्योंकि वो तो ऑलरेडी बस उसके अंदर सकर्स वगैरह होंगे, उसी से वो अपना न्यूट्रिशन चूसता रहेगा। डाइजेस्टिव सिस्टम भी उतना डेवलप नहीं होता क्योंकि उनको डाइजेस्टेड फ़ूड मटेरियल मिलना है। अगर हमारे इंटेस्टाइन के अंदर कोई इंसेक्ट है तो उसको डाइजेस्टेड फ़ूड मटेरियल मिलेगा। तो उसको, उसके खुद के डाइजेशन की ज़रूरत ही नहीं है, वो ऑलरेडी जो डाइजेस्टेड फ़ूड मटेरियल है वो सक कर रहा है तो उसको ज़रूरत ही नहीं है कि उसके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम डेवलप हो। इसके अलावा उनकी प्रोगेनी बनी रहे, चूँकि वो दूसरे के ऊपर डिपेंड है तो उनके अंदर हाई रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी होती है। एक बार में बहुत बहुत सारे हज़ारों की संख्या में वो लोग एग्स वगैरह रिलीज़ करते हैं ताकि अगर उसमें से वो आधे से ज़्यादा मर भी जाएँ या ख़त्म हो जाए या one even seventy five percent भी डैमेज हो जाए तो कम से कम ट्वेंटी फाइव परसेंट वो बचेंगे। तो इस तरह से बहुत सारी इसमें उनके अंदर मैकेनिज्म होती है जो उनके उनके सर्वाइवल के लिए और उनके इवोल्यूशन के लिए इवाल्यूएशन के लिए हेल्पफुल होती हैं। इस तरह से पैरासाइट काफ़ी तरीके से एडाप्टेड होता है। जो पैरासाइट की लाइफ साइकिल होती है वो कॉम्प्लेक्स होती है। इसमें एक या दो इंटरमीडिएट होस्ट या वेक्टर्स होते हैं जो प्राइमरी होस्ट के प्राइमरी होस्ट के पैरासाइटेशन को फैसिलिटेट करती है। यानी कि मान लीजिए प्राइमरी होस्ट में वो अपने आप किसी वजह से नहीं हो पा रहा है तो जो बाकी के दो होस्ट हैं, वन या टू इंटरमीडिएट होस्ट हैं, उनमें उनकी लाइफ साइकिल तब तक के लिए या तब तक उसमें वो अपने आप को मेंटेन किए रहेंगे। जैसे ह्यूमन लिवर फ्लक है, वो टू इंटरमीडिएट होस्ट है, स्नेल और फिश। मलेरिया पैरासाइट में क्या होता है, एक वेक्टर होता है मॉस्किटो, मॉस्किटो भी एक होस्ट से दूसरे होस्ट में स्प्रेड करने का काम करता है। तो इस तरह से दो होस्ट होने से या इंटरमीडिएट होस्ट होने से उसको ज़्यादा ऑप्शन मिल जाते हैं, ज़्यादा ईजिली वो एडाप्ट कर पाता है, सर्वाइव कर पाता है। तो सिंगल होस्ट से बेहतर है कि इंटर अगर सिंगल जो मेन होस्ट है उसके साथ साथ इंटरमीडिएट होस्ट इसमें पैरासाइटिज्म में बहुत हेल्प करते हैं। इस तरह से ये एडाप्ट करता है पैरासाइट अपने आप को कि इंटरमीडिएट होस्ट होने से उस अपनी वो जो लाइफ साइकिल है उसको ये ज़्यादा अच्छे से मेंटेन कर पाता है। तो ये इस जो इंटरमीडिएट होस्ट हैं उनका सबसे ज़्यादा बेनिफिट यही होता है। इसके बाद जो मेजॉरिटी ऑफ पैरासाइट हैं वो हार्म करते हैं होस्ट को और उनके उनके सर्वाइवल को, ग्रोथ को, रिप्रोडक्शन को रिड्यूस कर सकते हैं। यानी होस्ट के सर्वाइवल को, ग्रोथ को और रिप्रोडक्शन को वो रिड्यूस कर सकते हैं। और इसकी जब ये चीज़ें रिड्यूस होंगी तो उनकी डेथ होगी तो क्या होगा, रिड्यूस the population density, उनकी पॉपुलेशन को भी कम करती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि आ, कुल मिलाकर के ये जो है कि Parasitism जो है वो होस्ट को काफ़ी तरीके से नुकसान पहुंचाता है। और दूसरी चीज़ इसमें क्या है कि वो जो पैरासाइट है वो होस्ट को वीक भी बना देता है, फिजिकली वीक भी बना देता है, ताकि वो और ज़्यादा ससेप्टेबल हो जाएंगे, वर्नरेबल हो जाएंगे दूसरे इन्फेक्शन के लिए या दूसरे और ज़्यादा जो पैथोजन है उनके लिए। यानी एक पैरासाइट उस पर आया तो और भी पैरासाइट उसके ऊपर तेज़ी से ग्रो करेंगे। जैसे हम लोग बीमार होते हैं तो एक बैक्टीरिया अगर हमारे अंदर डेवलप हुआ तो बॉडी वीक होती जाएगी और ज़्यादा से ज़्यादा बैक्टीरिया हमारे ऊपर हावी होते चले जाते हैं, क्योंकि हमारी इम्यूनिटी कम हो जाती है उस समय, तो और ज़्यादा तेज़ी से इन्फेक्शन स्प्रेड करने लगता है। तो एक तरह से ये भी जो पैरासाइट हैं वो बॉडी को वीक करते हैं। अब इसके बाद हम लोग पैरासाइट के टाइप की बात करें तो एक्टो और एंडो पैरासाइट होते हैं। एक्टो का मतलब जो एक्सटर्नल सरफेस पे है उसको हम लोग एक्टो पैरासाइट बोलते हैं, जैसे कि ह्यूमंस के ऊपर लाइस होती हैं और टिक्स होते हैं डॉग्स के ऊपर। इसके अलावा बहुत सारी मैरिन फिशेज हैं जो कि दूसरे के ऊपर मैरिन फिशेज हैं उनके ऊपर कुछ एक्टोपैरासाइट होते हैं, जैसे कोपॉड्स होते हैं, वो वो मैरिन फिशेज के ऊपर चिपके हुए रहते हैं। हाँ, तो इस तरह से हम देखते हैं कि कस्कुटा होता है on hedge plants, hedge plant के ऊपर कस्कुटा होता है, वो एक प्लांट है, दोनों प्लांट हैं, तो कस्कुटा एक पैरासिटिक प्लांट है और हेज प्लांट के ऊपर वो पैरासाइट के फॉर्म में रहता है, उसी से अपना न्यूट्रिशन वगैरह लेता है। तो Cuscuta is a parasitic plant है ना। और इसके अंदर चूंकि ये पैरासिटिक है तो इसके अंदर क्लोरोफिल नहीं होता है और लीव्स भी नहीं होती हैं, तो ये जो है कि अपना क्लोरोफिल और लीव्स को लॉस्ट कर चुका होता है in the course of evolution, मतलब उसको ज़रूरत ही नहीं है। हमने बोला ना कि पैरासाइट जो है उसको बहुत ज़्यादा मैकेनिज्म की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि उसको न्यूट्रिशन जो है ऑलरेडी सब वेल न्यूट्रिशन उसको ऑलरेडी मिल रहा है, तो उसको फिर अपने अंदर कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। तो female mosquito is not consider a parasite although it needs our blood for production. तो इसमें ये भी बात है कि फीमेल मॉस्किटो जो होती है वो पैरासाइट नहीं होती है, क्योंकि वो टोटली हमारे ऊपर डिपेंड नहीं होता है, वो सिर्फ ब्लड भी चूसती है ह्यूमन का, लेकिन वो टोटली डिपेंड नहीं होती है कि नहीं उसके ऊपर ही है वो डिपेंड है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन उसके काटने से ज़रूर ट्रांसफ़र होता है, ये अलग बात है। लेकिन जो पैरासाइट है एक्चुअली वो पैरासाइट प्लाज्मोडियम है। मलेरिया के केस में जो प्लाज्मोडियम है, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स या मलेरिया जो भी चीज़ें हैं, तो प्लाज्मोडियम की जो वैरायटी है जो जो कि एक प्रोटोजोअन है, वो एक्चुअल में पैरासाइट है। मॉस्किटो जो है वो एक वेक्टर है। ये अलग बात है कि वो हमारे ब्लड को एज ए मील यूज करती है, वो एक अलग बात है, लेकिन एक्चुअल में टोटली डिपेंड नहीं होती है। Mosquito is not totally depend on our body और our blood, ठीक है।